नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान और श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जेल विभाग की समीक्षा की। सीएम गहलोत ने जेलों में बंदियों के पास मोबाइल और अवैध वस्तुएं मिलने जैसी घटनाओं पर गहरी चिंता जताते हुए ऐसे मामलों में मिली भगत कर कैदियों तक ये सामग्री पहुंचाने वाले जेल प्रहरियों और कर्मचारियों पर कड़ी कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि कैदियों के पास मोबाइल, मादक पदार्थ, हथियार जैसी प्रतिबंधित वस्तुओं का पहुंचना और उनका जेलों से आपराधिक गतिविधियों को संचालित करना जेलों की सुरक्षा व्यवस्था पर गंभीर प्रश्न चिन्ह लगाता है। इससे अपराधियों के हौसले बुलंद होते हैं। अधिकारियों को ऐसे मामलों को सख्ती से रोकने की आवश्यकता है। राजस्थान में 17 दिसंबर को गहलोत सरकार के दो साल पूरे हो रहे हैं। इस उपलक्ष्य में गहलोत सरकार ने पूरे राज्य में अपने मंत्रियों को दौरा कराने का निर्णय लिया है। ये मंत्री राज्य के सभी 33 जिलों में जाएंगे और वहां राज्य सरकार के दो साल के कार्यों की उपलब्धियों को जनता को बताएंगे। सचिवालय से जारी आदेशों के मुताबिक दो दो मंत्रियों के कुल 11 ग्रुप बनाए गए हैं। प्रत्येक ग्रुप प्रदेश के तीन तीन जिलों में दो दिन 19 और 20 दिसंबर को दौरा करेगा। मंत्रियों की ये टीम वहां कलेक्टर के साथ बैठक करके प्रस्तावित कार्यों की भी समीक्षा करेंगे। कार्मिक विभाग राजस्थान ने मंगलवार को दो अलग अलग आदेश जारी कर राजस्थान प्रशासनिक सेवा के 25 अधिकारियों को पदोन्नत किया। इनमें से 12 ऐसे अधिकारी हैं जिन्हें सुपर टाइम से हायर सुपर टाइम स्केल पर पदोन्नत किया गया है, जबकि एक अन्य अधिकारी का दो से ज्यादा संतान होने पर प्रमोशन रोक दिया गया। कोरोना काल में निजी स्कूलों द्वारा बच्चों की वसूली जा रही फीस के मामले में राजस्थान हाईकोर्ट में मंगलवार को भी सुनवाई अधूरी रही। अब आज बुधवार को सुबह एक बार फिर मामले में अदालत सुनवाई करेगी। आज सीजे इंद्रजीत मोहंती की खंडपीठ में राज्य सरकार की ओर से कहा गया कि अगर सरकार की 28 अक्टूबर की सिफारिशों से निजी स्कूल और अभिभावकों को आपत्ति है तो कोर्ट इस सत्र की फीस का पुनर्निर्धारण करवा सकती है। उदयपुर के डबोक हवाई अड्डे पर मंगलवार को उस वक्त हड़कंप मच गया जब विमान हाईजैक की सूचना प्रशासन तक पहुंची, जिसके बाद आनन फानन में पुलिस प्रशासन समेत एयरपोर्ट अथॉरिटी की टीम कुछ ही मिनटों में उदयपुर के डबोक हवाई अड्डे पर पहुंची और मौका स्थिति संभाली। हालांकि कुछ ही देर में पता चला कि ये मात्र एक मॉक ड्रिल थी। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सरकार की विभिन्न योजनाओं में करीब 427 करोड़ रुपए के अतिरिक्त प्रावधान को मंजूरी दी है, जिसमें महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना में 108 करोड़ रुपए का राज्यांश भी शामिल है। एक सरकारी प्रवक्ता ने बताया कि इस मंजूरी के तहत बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से मेधावी छात्राओं को स्कूटी वितरण योजना में 33 करोड़ 10 लाख रुपए के अतिरिक्त प्रावधान को स्वीकृति दी गई है। इस योजना में वर्ष 2019-20 की पात्र छात्राओं को स्कूटी का वितरण किया जा सकेगा। इसी तरह मुख्यमंत्री ने राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को विभिन्न भर्ती परीक्षाओं के आयोजन के लिए 16 करोड़ 13 लाख रुपए के अतिरिक्त प्रावधान की मंजूरी दी है।
राजस्थान के 12 जिलों के 50 नगर निकायों में अध्यक्ष पद के लिए एक उम्मीदवारों ने एक सौ छियासठ नामांकन पत्र दाखिल किए। इन नगर निकायों में तिरालीस नगर पालिका और सात नगर परिषद है, जहां सत्रह सौ पचहत्तर वार्ड पार्षद के लिए हाल ही में हुए चुनाव में कांग्रेस के 620, भाजपा के 548, बसपा के सात, भाकपा व माकपा के दो दो उम्मीदवारों तथा पाँच सौ पचानवे निर्दलीय उम्मीदवारों ने जीत दर्ज की है। राज्य निर्वाचन आयुक्त पीएस मेहरा ने बताया कि मंगलवार को नामांकन के आखिरी दिन सर्वाधिक नामांकन पत्र प्राप्त हुए। नामांकन पत्रों की जांच 16 दिसंबर को होगी। अध्यक्ष पद के लिए मतदान 20 दिसंबर को होगा। उपाध्यक्ष पद के लिए मतदान 21 दिसंबर को होगा। असदुद्दीन ओवैसी की एआईएमआईएम और बीटीपी के गठबंधन की अटकलों पर प्रदेश में गरमाया हुआ सियासत का पारा ठंडा होने का नाम नहीं ले रहा है। ओवैसी और बीटीपी नेता छोटू भाई वसावा के एक दूसरे का साथ देने के ट्वीट्स के बाद ओवैसी का राजस्थान में पार्टी लॉन्च करना तय माना जा रहा है। ओवैसी के आने से सबसे ज्यादा नुकसान कांग्रेस को होगा। ओवैसी बीटीपी गठबंधन के सवाल पर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने तंज कसते हुए कहा है कि ओवैसी किसी भी पार्टी की कड़ी बिगाड़ने के लिए आते हैं, वे आते नहीं बल्कि भेजा जाता है। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस की संभावित प्रदेश कार्यकारिणी को लेकर शुरू हुई कवायद अब अपने आखिरी दौर में है। कार्यकारिणी के गठन को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने अपना होमवर्क पूरा कर लिया है। गहलोत पायलट के बीच इसे लेकर कई बार मंथन हो चुका है। दोनों नेता अब कार्यकारिणी के संभावित नामों को लेकर प्रदेश प्रभारी अजय माकन के साथ चर्चा करेंगे। 20 दिसंबर के बाद अजय माकन की जयपुर आने की चर्चा है, जहां कार्यकारिणी के नामों को लेकर चर्चा होगी। टोंक जिले के टोडा रायसिंह थाने में नियुक्त हेड कांस्टेबल लालाराम को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो टोंक की टीम ने मंगलवार को एक मामले में से नाम हटाने के एवज में पाँच हजार रुपए की रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। एसीबी के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक विजय सिंह ने बताया कि टोडा रायसिंह थाना के अंतर्गत रामनगर मोरला के रामस्वरूप बैरवा ने एसीडी में शिकायत दर्ज करवाई थी। और अब खबरें श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। श्री गंगानगर जिला मुख्यालय पर कृषि अनुसंधान केंद्र में स्थापित कृषि महाविद्यालय का मुख्यमंत्री अशोक गहलोत 18 दिसंबर को वर्चुअल लोकार्पण करेंगे। इस संबंध में जिला कलेक्टर महावीर प्रसाद वर्मा व विधायक राजकुमार गौड़ ने मंगलवार को कॉलेज का निरीक्षण किया। इस कॉलेज में वर्ष 2021 के लिए कृषि संकाय की कक्षाएं प्रारंभ कर दी गई हैं। महाविद्यालय के उपनिदेशक उमेश सिंह शेखावत ने बताया कि वीसी के माध्यम से होने वाले वर्चुअल लोकार्पण में विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर आरपी सिंह भी उपस्थित रहेंगे। कॉलेज में 60 छात्रों का प्रवेश हो चुका है। छात्रों को ऑनलाइन शिक्षा दी जा रही है। श्रीगंगानगर जिले के पदमपुर पुलिस थाना प्रभारी अलका बिश्नोई व कांस्टेबल श्रवण कुमार को निलंबित कर दिया गया है। यह आदेश पुलिस अधीक्षक राजन दुष्यंत ने जारी किए। पुलिस अधीक्षक ने बताया कि घोर लापरवाही बरतने पर विभागीय जांच लंबित होने पर थाना प्रभारी अलका बिश्नोई व सिपाही श्रवण को निलंबित करके उनका मुख्यालय पुलिस लाइन श्रीगंगानगर किया गया है। गौरतलब है कि पिछले दिनों पदमपुर पुलिस थाना क्षेत्र में जमीनी विवाद को लेकर एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई थी। इसमें पुलिस की लापरवाही सामने आई थी।
श्रीगंगानगर जिले के बार संघ के चुनाव में विजय कुमार रेवाड़ फिर अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं। उपाध्यक्ष पद पर ब्रह्मदेव उपाध्याय चुने गए हैं। बार एसोसिएशन के बारह में से ग्यारह वोट पोल हुए। चुनाव अधिकारी राजीव कौशिक ने बताया कि विजय रेवाड़ ने निकटतम प्रतिद्वंदी सीताराम बिश्नोई को एक सौ अट्ठावन वोटों से हराया। रेवाड़ को 642 वोट मिले, जबकि सीताराम बिश्नोई को चार सौ चौरासी वोट प्राप्त हुए। सात वोट निरस्त किए गए। उपाध्यक्ष पद पर उपाध्याय 441 वोटों के अंतर से ये चुनाव जीता है। उपाध्याय को सात सौ इक्यासी वोट मिले, जबकि उनके निकटतम प्रतिद्वंदी कुलदीप कुमार पंवार को तीन सौ उनतालीस मिले हैं। हनुमानगढ़ में नगर परिषद ने मंगलवार को सार्वजनिक स्थान से अतिक्रमण हटवाकर मकान मालिक को पाबंद किया। टाउन के श्याम विहार कॉलोनी के बाशिंदों ने नगर परिषद आयुक्त को ज्ञापन देकर अवगत कराया कि कॉलोनी के मेन गेट पर ओम प्रकाश पुत्र नौरंग लाल बावरी का मकान है। उसने अपने मकान के आगे सार्वजनिक सड़क पर अपने छह सात पशु, गाय, भैंस आदि बांधकर अतिक्रमण कर रखा है। एक स्कूल बस भी सार्वजनिक स्थान पर खड़ी कर रखी है। इस पर परिषद ने आज कार्रवाई की। हनुमानगढ़ नगर परिषद की ओर से मंगलवार को जंक्शन में आवासीय एवं वाणिज्य भूखंडों की नीलामी की गई। इससे परिषद को एक करोड़ उनतीस लाख तीस हजार रुपए की आय हुई। इसमें सेक्टर नंबर छह का तीस गुणा नब्बे का दो भूखंडों व चालीस गुणा सत्तर के दो भूखंडों की नीलामी की गई। श्रीगंगानगर जिले में सामाजिक सुरक्षा पेंशन के अंतर्गत विधवा पेंशन, दिव्यांग या वृद्धावस्था पेंशन प्राप्त करने वालों को ई मित्रा पर जाकर अपना भौतिक सत्यापन करवाना होगा। लाभार्थियों के बैंक खातों में त्रुटि के कारण पेंशन का भुगतान नहीं हो पा रहा है। पेंशनर की मृत्यु हो जाने पर उसके परिवार द्वारा पेंशन बंद नहीं करवाई गई है तो मृतक पेंशनर का मृत्यु प्रमाण पत्र व आधार कार्ड नगर परिषद या फिर उपखंड कार्यालय में देकर पेंशन बंद करवा दें। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर जिला विधिक सेवा प्राधिकरण की ओर से ऑनलाइन विधिक जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। प्राधिकरण की सचिव सुषमा पारेख के निर्देशानुसार रिदम मनेजा, सीमा रानी व ज्योति राकावत आरजेएस द्वारा ऑनलाइन लोगों को महिलाओं से संबंधित अधिकार एवं हिंदू विवाह अधिनियम के बारे में जानकारी दी गई। श्रीगंगानगर जिले की केसरी सिंहपुर नगर पालिका में अध्यक्ष पद के चुनाव में चार उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं। उप निर्वाचन अधिकारी उमेश सिंह रत्नू ने बताया कि अध्यक्ष पद के लिए कांग्रेस की तरफ से समिता रानी, पूजा रानी, भाजपा की ओर से कमलजीत कौर व सरोज ने नामांकन पत्र दाखिल किया है। पूजा रानी ने निर्दलीय भी नामांकन पत्र दाखिल किया है। श्रीगंगानगर जिले की सूरतगढ़ शहर पुलिस ने ऑपरेशन प्रहार के तहत गश्त के दौरान दो जनों को नशीली दवाइयों सहित गिरफ्तार कर लिया। कार्यवाहक पुलिस थाना प्रभारी सुभाष चंद्र ने बताया कि गणेशाराम शर्मा व कालूराम को गिरफ्तार करके 6250 नशीली गोलियां बरामद की गई। आरोपियों के खिलाफ दर्ज मुकदमे की जांच राजेसर पुलिस थाना प्रभारी विक्रम तिवारी को सौंपी गई है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।